और इरान इसराइल वार से जुड़े इस वक्त किया बड़ी ख़बर आपको बता दे इरान ने इसराइल को तबाही वाला ट्वेलर दिखा दिया है उत्तर और दक्षिंड से इसराइल की भारी तबाही का प्लैन सामने आया इस्राइल पर हाइपर सोनिक मिसाइलों से हमले की तैयारी की जा रही है बड़ी ख़बर इस वक्त की तो इरान इस्राइल वार से जुड़ी इस वक्त की है सबसे बड़ी ख़बर आपको बता रहें लगातार दोनों देशों के भी जंग छिड़ी हुई है और इसी से जुड़ी एक और बड़ी खबर सामने आ रही है जहां पर इरान ने इसराइल को तबाही वाला ट्रेलर दिखाया है पूरी प्लानिंग कर ली गई है इरान की ओर से इसराइल को तबाह करने की उत्तर और दक्षिन्स इसराइल की तबाही का मेगा प्लान तयार हुआ है इसराइल पर हाइपर सोनिक मिसाइलों से हमले की बोड़ी तयारी की गई है इरान की समाचार एजनसी आईसने ने बताया है कि इरान के पास ऐसी नो प्रकार की मिसाइले हैं जो इसराइल तक पहुँच कर हमला करने की ताकत रखती है इन में से कुछ के स्पीड 900 किलो मेटर प्रती घंटे की रफतार से 2000 किलो मेटर की रेंज में जाकर हमले कर सकती है इरान ने आज अपनी नो मिसाइलों की ताकत पूरी दुनिया को दिखाई है लेकिन इन में भी पांच मिसाइलें ऐसी हैं जिससे अमेरिका और इसराइल के जनरल खौफ खाते हैं इरान की पहली घातक मिसाइल सेज्जिल मिसाइल सेज्जिल मिसाइल इरान के द्वारा दो चर्णों में विक्सित की गई है ये मध्धम दूरी की बैलेस्टिक मिसाइल है इरान ने सेज्जिल मिसाइल 1990 के दशक के अंत में बनानी शुरू की थी इसका डिसाइन इरान के जेलजल SRBM से लिया गया था सेज्जिल मिसाइल की लंबाई 18 मीटर व्यास 1.25 मीटर और कुल वजन 23,600 किलोग्राम है ये 2000 किलो मीटर की रेंज तक हमले कर सकती है ये हमला 700 किलोग्राम के पेलोड बारूद के साथ हो सकता है इरान की दूसरी घातक मिसाइल खाबर मिसाइल इरान की खाबर मिसाइल को खुर्रम शहर पोर के नाम से भी जाना जाता है खाबर मिसाइल इरान की मिसाइल फैमली की चौथी पीडी की मध्यमदूरी की बेलेस्टिक मिसाइल है ये मिसाइल इरान के रक्षा मंत्राले ने बनाई है और इस मिसाइल की मारक्षमता दो हजार किलो मीटर है और ये मिसाइल पंदरह सो किलोग्राम बारूद और हतियार ले जाने की क्षमता रखती है इस मिसाइल का नाम इरानी शहर खुर्रम शहर के नाम पर रखा गया था जो 1980 के दशक में इराक इरान युद्ध के दौरान खतरनाक जंग का एक मैदान बन गया था खुर्रम शहर मिसाइल को खैबर मिसाइल भी कहा जाता है इसका नाम अरब में खैबर की लड़ाई के दोरान जीते गए एक किले के नाम पर रखा गया है ये मिसाईल इरान में सयाद त्री मिसाईलों के साथ एक खास समारों में दिखाई जा चुकी है इरान की तीसरी घातक मिसाईल इमाद मिसाईल इमाद मिसाइल इरान की मिसाइल कारिक्रम की एक महतोपूर कड़ी है इसकी मारक्षमता लगभग 700 किलो मीटर है ये मिसाइल 750 किलोग्राम वजन के बारूद ले जा सकती है इमाद इरान की पहली गाइड़ेट बलेस्टिक मिसाइल है जो सता से सता पर मार करती है ये मिसाईल अपने लक्ष के 500 मीटर के दारे में 60ी खमला कर सकती है इस्रेल इस मिसाई को अपने लिए विशेश खत्रा मानता है इरान की चौथी घातक मिसाईल शहाब थ्री मिसाई शहाब मिसाई भी इरान ने विद्सित की है ये इरान गाज स्वदेशी प्रोजेक्ट है लेकिन इसका डिजाइन उत्तर कोरिया की नो डोंग वन पर आधारित मध्यम दूरी की मिसाईल पर मिलता जुलता है इसमें तरल इंधन का इस्तिमाल होता है ये मोबाइल बैलेस्टिक मिसाईल है ये 1200 किलोग्राम विस्पोटक के साथ भी लॉंच की जा सकती है इसकी रेंज 1000 किलोमीटर है हलके पे लोड के साथ ये 2000 किलोमीटर तक मार कर सकती है ये मिसाईल चीन में बनी होए दिशा निर्देशक के द्वारा संचालित होती है शहाब 3 मिसाईल का इस्तिमाल इरान की एलीट पोस इसलामिक रिवोलुशन भी गार्ड्स गूर्गी करती है इरान की पांचवी गातक मिसाईल फत्ता 2 मिसाईल फत्ता 2 इरान में विक्सित हाईपरसोनिक मिसाईल का एक नया एडिशन है हाईपरसोनिक क्रूज मिसाईलों की टेक्नलोजी को मिला कर बनाई गई है इस प्रोजेक्ट पर अब भी काम भूड़ा है और अविश्य में इसके और संसकरण बनाए जाने की उम्मीद है फत्ता 2 मिसाईल की मारक्षमता 15-1800 किलोमीटर है और इसे बिना पैचाने लक्ष को भेदने और निशाना साथने के लिए डिजाइन किया गया है इस मिसाईल के दो हिस्से हैं पहला हिस्सा फत्ताट फोस इंधन बूस्टर है जो मिसाईल को अंतरिक्ष से एक निश्चित उँचाई तक ले जाता है और दूसरा हिस्सा ग्लाइडिंग वार हिड है जो बूस्टर से अलग होता है और इसमें एक तरल इंधन वाला ने डेजाइन किया गया है जो उच्छ सटीकता के साथ लक्ष पर हमला करने और पहचान से बचने की क्षमता रखती है फत्ता टू हाइपरसोनिक मिसाइल इरान की सबसे घातक मिसाइल है जिसके बारे में कहा जाता है कि ये आइरन डोम के कबच को भी तोड़ने की क्षमता र इरान ने ये मिसाइल बनाई थी तब इरान में इतना जोश आ गया था कि उसने तेहरान की सडक पर एक वोट लगा दिया था इस वोट में लिखा था कि इसरेल के शहर देल अवीब को खत्म करने के लिए सिर्फ 400 सेकंड चाहिए आखिर इरान की हाइपरसोनिक मिसाइल में इसा क्या है कि वो सिर्फ 400 सेकंड में इसरेल को तबाह कर देगी 6 जून 2023 को इरान ने फत्ता हाइपरसोनिक मिसाइल दुनिया के सामने पेश की ती और 3 जॉलाई 2023 को इरान ने गोशना कर दी कि वो इस मिसाइल को युद्दपोद पर तहनात करने जा रहा है यानि सिर्फ एक महीने से कम समय में इरान ने पूरी दुनिया को चौका दिया है इस मिसाइल की रेंग 1400 किलोमीटर है और ये मैक 15 की गती से टार्गेट को नश्ट करती है मैक 15 का मतलब ये है कि सिर्फ एक सेकंड के अंदर करीब 5 किलोमीटर की दूरी तैकर लेगी इस हिसाब से इरान एराग बॉर्डर से 1287 किलोमीटर दूर इसरैल तक पहुंचने में इस मिसाइल को सिर्फ 257 सेकंड लगेंगे यानि ये मिसाइल सिर्फ साड़ साब चार मिनिट के अंदर इसरैल को हिट कर देगी इरान के अंदर इस हाइपरसॉनिक मिसाइल के निर्मान के बाद बहुत जवरदस्त जोश है इरान के सरकारी डीवी में ये दावा किया गया है कि ये हाइपरसॉनिक मिसाइल अमेरिका के डिफेंस और इसराइल के आइरन डोम के डिफेंस को भी भेदने में सक्षम है इरान के इन बड़े बड़े दावों पर इस्राइल की भी तेयोरियां चलगए है इस्राइल के रक्षामंतरी योफ गलेंट ने इरान के दावों को खारिश करते हुए कहा है कि मैंने सुना है कि हमारे दुश्मन उन हत्यारों के बारे में शेखी भगार रहे हैं जो वो विक्सित कर रहा है हमारे पास ऐसे किसी भी विक्सित हत्यार के लिए और भी बहतर जवाबी हत्यार तैयार है चाहे जमीन पर, हवा में या समुद्री शेत्र इरान जहां भी हमला करेगा बहतरीन जवाब मिलेगा इसराइल की सरकारी डिफेंस कमपनी रफाइल ने बताया है कि उसके पास हाइपरसॉनिक मिसाइल इंटरसेप्टर करने वाला सिस्टम है कमपनी के टूटर हैंडल पर एक डिफेंस सिस्टम वाला वीडियो भी रिलीस किया गया इसराइल दुनिया के उन देशों में से है जिनकी डिफेंस शमता का हर कोई लोहा मानता है इसराइल के पास दुनिया का बेस्ट एर डिफेंस सिस्टम है इसराइल का दावा है कि उसके दुनिया में पहली बार हाइपरसॉनिक मिसाइल का भी इंटरसेप्टर तयार कर लिया है SkySonic नाम का HyperSonic Missile Interceptor System आवाज से 10 गुना तेज यानी Mac-10 तक की रफ्तार से गुजरती मिसाइलों को प्रेस कर सकता है HyperSonic Missile लॉंच होने के बाद भी अपनी राह बदल लेती है SkySonic फिर भी उने ट्रैक कर लेगा यही नहीं SkySonic HyperSonic Ballistic Missile और HyperSonic Cruise Missile दोनों तरह की मिसाइलों को Intercept कर सकता है इसराइल ने बिल्कुल साफ कर दिया है कि उसको पता है कि अपने नागरी को कि सुरक्षा कैसे करनी है अगर युद्ध हुआ तो दुश्मनों पर करारा प्रहार करेंगे अगर युद्ध हुआ तो यह पता चल जाएगा कि कौन ज्यादा ताकतवर है आगर HyperSonic Missile में ऐसा क्या कास होता है जो हर देश इसको बनाना चाहता है HyperSonic Missile एक ऐसा हत्यार है जो 5 Mac की कती या इससे भी ज्यादा की स्पीड से उड़ान भरती है 1 Mac Speed का मतलब है ध्वनी की स्पीड के बरावती गता ध्वनी यानि आवाज एक घंटे में 1225 किलो मीटर की प्रूरी तैक ड़ेती है इस तरह एक Mac Speed का मतलब है 1225 किलो मीटर प्रूरी गंटा 5 Mac Speed का मतलब है 6125 किलो मीटर प्रूरी गंटे के रपता हाइपरसॉनिक मिसाइल पलेस्टिक मिसाइल से ज्यादा सटीक निशाना लगाती है हाइपरसॉनिक मिसाइल कम उचाई पर गुज़ने के वज़ा से रडार की पकड़ में नहीं आती है यही वज़ाए कि हाइपरसॉनिक मिसाइल एर डिफेंस को तोड़ देती है और दुश्मन पर बहुत तेज हमला करती है इतना तेज हमला कि दुश्मन को समझने का मौका भी नहीं मिलता है जैसे रूस की किंजल मिसाइल हाईपरसॉनिक मिसाइल है जिसने युकरेन में कहर ठा दिया यॉर्प के कैई देशों ने युक्रेन को अपने डिफेंस दिये हैं फिर भी किंजल हाइपरसॉनिक विस्टाइल को कोई डिफेंस नहीं हुची था और यही वज़ा है कि हाइपरसॉनिक विसाइल के निर्मान का दावा करके हीरान के रेवलूशनरी गार्ड के कमान्डर्स फूले नहीं समा रहें करे अध़िए इन सामाना डारायः सराएट बस्यार बलाएएब और ሡ ॻ न अ इा उप रिरोन जवैराड दावान के हिर दाव दू XL धर यह सामिय एरान आज है नहीं उन्हां उहूर में करें वा तेखने में करना तो जहास सादे बज़ा हैं कुल मिलाकर मिडिल इस्ट के हालात तनावपूर बने हुए है और इस्राइल एरान के बीच कभी भी एक बड़ा युद्ध च्छड सकता है कर दो जाहस लोगी है और बाहने कर दो सकता है